नमस्कार दोस्तों, my channel DC EDUCATION में आप सबका स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से भारतीय राज्यव्यवस्था एवं संविधान से संबंधित वन लाइनर प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों को शेयर करें ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। ये आने वाली प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए ये वीडियो अति महत्वपूर्ण है। दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। आओ दोस्तों, अध्ययन करते हैं। सर्वोच्च न्यायालय ने एक उच्च महत्वपूर्ण निर्णय में मुस्लिम पिताओं को भी आपराधिक प्रक्रिया संहिता की धारा 125 के दायरे में ला दिया है। इस निर्णय में क्या है? तलाकशुदा पत्नी के साथ रह रहे बच्चों के बालिग होने तक पिता पर उनके खर्चे की जिम्मेदारी। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बनर्जी, बनर्जी द्वारा कब और किस कांग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष बने? ये बने थे अठारह सौ बानवे में इलाहाबाद अधिवेशन के। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में अस्पृश्यता समाप्त करने, अनटचेबिलिटी समाप्त करने का प्रावधान है? ये अनुच्छेद नंबर 17। अगला क्वेश्चन है, कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल कब सेवानिवृत्त होते हैं? ये नियुक्ति से 6 वर्ष या 65 वर्ष की आयु तक। ये कंट्रोलर जनरल ऑडिटर सेवानिवृत्त होते हैं, या तो 6 वर्ष की उम्र पूरी हो जाए या 65 वर्ष उनकी उम्र हो या छः, छः वर्ष का कार्यकाल पूरा हो। मुख्य चुनाव आयुक्त किस नि-, की नियुक्ति कौन करता है? ये राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। किसी विधेयक को धन विधेयक होने का अंतिम निर्णय कौन देता है? ये लोकसभा स्पीकर देता है। डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने किस मौलिक अधिकार को भारतीय संविधान का हृदय एवं आत्मा कहा है? ये क-, संविधान, संवैधानिक उपचारों के अधिकार अनुच्छेद 32 को कहा है। किस मंत्री के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाने की स्थिति में क्या होता है? ये मंत्रिपरिषद से त्यागपत्र देना पड़ता है, पूरी मंत्रिपरिषद भंग हो जाती है। राज्यसभा के द्विवार्षिक चुनाव की अधिघोषणा कौन जारी करता है? ये निर्वाचन आयोग जारी करता है। राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा भंग कर सकता है? ये अनुच्छेद 65 के अंतर्गत भंग कर सकता है। किस संविधान संशोधन के द्वारा प्रीवी पर्स मान्यताएं एवं विशेष विशेषाधिकार समाप्त कर दिए गए हैं? ये छब्बीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ इकहत्तर के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुसूची में राज्यपाल, राष्ट्रपति, भारत के मुख्य न्यायाधीश आदि के वेतन दिए गए हैं? ये द्वितीय अनुसूची में। राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने हेतु कितने दिन पूर्व उसे नोटिस देना चाहिए? चौदह दिन पहले। किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति का निर्वाचन होता है? ये होता है चौवन, अनुच्छेद नंबर चौवन। विधान परिषद की कुल सदस्य संख्या का कितना भाग विधानसभा से चुनकर आता है? एक बटे तीन। संविधान के अनुच्छेद पचहत्तर में किसके बारे में चर्चा है? ये मंत्रिपरिषद के बारे में चर्चा है। अगला क्वेश्चन है, किस सदस्य द्वारा किसी अन्य सार्वजनिक महत्व के विषय पर विचार करने के लिए सदन की चल रही वर्तमान कार्यवाही बंद करने का प्रस्ताव क्या कहलाता है? ये काम रोको प्रस्ताव कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, संविधान के सातवीं अनुसूची के अंतर्गत जो केंद्रीय सूची है उसमें कितने विषय हैं? ये सत्तानवे विषय हैं। केंद्रीय सूची में या संघ सूची में कितने विषय हैं? सत्तानवे विषय हैं। अगला क्वेश्चन है, पंचवर्षीय योजना का अनुमोदन तथा पुनर्निरीक्षण किसके द्वारा किया जाता है? ये राष्ट्रीय विकास परिषद के द्वारा किया जाता है। पंचायती राज प्रणाली किस पर आधारित है? ये सत्ता के विकेंद्रीकरण पर। भारत के प्रथम लोकसभा उपाध्यक्ष कौन थे? ये थे एम अनंत शयनम आयंकर। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा पहले राज्य सूची के अंतर्गत आती थी, किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा इसे समवर्ती सूची में लाया गया? ये बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों की सूची चर्चा की गई है? ये अनुसूची इक्यावन ए में। संविधान के किस संशोधन द्वारा संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकारों की श्रेणी से निकालकर चौवालीसवें संविधान संशोधन से के संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर, चौवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा ये तीन सौ ए में जोड़ दिया गया है। अनुच्छेद नंबर तीन सौ ए में जोड़ दिया गया है। स्वतंत्र भारत में राज्यसभा के प्रथम सभापति कौन थे? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्ण थे। स्वतंत्र भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? गणेश वासुदेव मावलंकर थे। जम्मू कश्मीर को संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत विशेष दर्जा दिया गया था? ये दिया गया था अनुच्छेद 370 के। अब ये धारा समाप्त कर दी गई है। वहाँ दो यूनियन टेरिटरी बना दिए गए हैं, एक जम्मू कश्मीर, एक लद्दाख। लोकसभा सदस्यों को शपथ कौन ग्रहण ग्रहण कराता है? ये राष्ट्रपति अथवा उसके द्वारा अधिकृत व्यक्ति। अप्रत्याशित व्ययों की पूर्ति के लिए भारत की आकस्मिक निधि से कौन धन निकाल सकता है? ये राष्ट्रपति निकाल सकता है। अगला क्वेश्चन है, किस सामाजिक बुराई को दूर करने के लिए शारदा एक्ट बनाया बनाया गया था? ये बाल विवाह। संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। भारत के पहले उप प्रधानमंत्री कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। भारत में संघ राज्य क्षेत्रों तथा प्रशासन किसके द्वारा होता था? ये होता था राष्ट्रपति के द्वारा। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता, ये तीन शब्द जोड़े गए थे बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा। कब जोड़े गए थे? बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा तीन शब्द जोड़े गए थे। दोस्तों अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं, समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष और अखंडता, ये तीन शब्द याद रखें। अगला क्वेश्चन है, यदि भारत का राष्ट्रपति पद त्याग करना चाहता है तो उसे त्यागपत्र का किसे भेजना चाहिए? ये उपराष्ट्रपति को अपना त्यागपत्र देता है। वित्त आयोग का गठन होता है संविधान के प्रावधानों के अंतर्गत। दसवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? ये केसी पंत हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान में अवशिष्ट शक्तियां किस में निहित हैं? ये संसद में निहित हैं। संसद किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? संसद 79, अनुच्छेद नंबर 79। लोकसभा आती है 80 के अंतर्गत और राज्यसभा आती है 81 के अंतर्गत। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अंग नीति निर्देशक सिद्धांत के स्रोत क्या हैं? ये आयरलैंड से लिए गए हैं। कहाँ से लिए गए हैं? आयरलैंड से लिए गए हैं। संविधान के किस अनुच्छेद में संविधान संशोधन की प्रक्रिया दी गई है? यह अनुच्छेद अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में। और ये दक्षिण अफ्रीका से ली गई है। कहाँ से ली गई है? दक्षिण अफ्रीका के संविधान से ली गई है। अगला क्वेश्चन है, समाजवादी वह टोपी है जो सुविधा अनुसार पहनी जा सकती है, ये कथन किस प्रसिद्ध आलोचक का है? ये सी ई एम जोड का है। किस एक्ट के तहत भारत सचिव की स्थापना हुई थी? ये भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन। परिसीमन आयोग का पदेन सदस्य कौन होता है? ये मुख्य चुनाव आयुक्त होता है। संविधान के किस अनुच्छेद में ये उक्त की केंद्रीय कार्यपालिका शक्ति के प्रयोग में कोई व्यवधान न उपस्थित हो उल्लिखित है? ये अनुच्छेद दो सौ सत्तावन में। समा सार्वजनिक लेखा समिति में राज्यसभा के कितने सदस्य होते हैं? ये सात सदस्य होते हैं। किस संविधान संशोधन के तहत लोकसभा का कार्यकाल छः वर्ष से घटाकर पाँच वर्ष कर दिया गया? चवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, संविधान में मूल कर्तव्यों से संबंधित प्रावधान किस समिति की संतुष्टियों के आधार पर सम्मिलित किए गए हैं? ये स्वर्ण, सरदार स्वर्ण सिंह समिति। भारतीय संवैधानिकी प्रस्ताव में अभी तक कितनी बार संशोधन किए जा चुके हैं? एक भी बार नहीं। प्रस्तावना में संशोधन एक भी बार नहीं हुआ है अभी। अगला क्वेश्चन है, वह कौन सा अनुच्छेद है जिसे प्रावधानों के अंतर्गत उपवाद स्वरूप भारत सरकार द्वारा भारत रत्न, पद्म विभूषण और आदि अलंकरण प्रदान किया जा सकता है? अनुच्छेद 18। किस संविधान संशोधन के तहत सिक्किम को भारत का बाईसवें राज्य का दर्जा दिया गया था? ये छत्तीसवां संविधान संशोधन 1975। अगला क्वेश्चन है, डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने किस मौलिक अधिकार को भारतीय संविधान का हृदय एवं आत्मा कहा है? ये संवैधानिक उपचारों का अधिकार यानी संविधान अनुच्छेद नंबर 32। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान संविधान भारत में कब अंगीकृत किया गया था? ये 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। सहकारिया आयोग किस विषय से संबंधित है? यह अनुच्छेद पचासी के अंतर्गत है। सहकारिया आयोग किस विषय से संबंधित है? ये केंद्रीय राज्य की जांच से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में प्रदत्त मूलभूत अधिकारों को निलंबित करने वाली सत्ता है राष्ट्रपति। भारतीय संविधान में किस संशोधन द्वारा नागरिकों के मौलिक कर्तव्यों को सम्मिलित किया गया है? बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा उन्नीस, ये बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। योजना आयोग का गठन 1950 के में किसके द्वारा किया गया था? मंत्रिमंडल के निर्णय के द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन है, संविधान सभा के सदस्यों को कितने प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया जाता है? ये किया जाता है प्रांतों की विधानसभाओं के द्वारा। भारतीय संविधान की संशोधन प्रक्रिया किस देश के संविधान से ली गई है? दक्षिण अफ्रीका। यह अनुच्छेद नंबर तीन सौ अड़सठ में दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ बानवे द्वारा संविधान में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई थी? ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई थी। ग्यारहवीं अनुसूची, ग्यारहवीं अनुसूची में ये कहा गया है कि छः से चौदह साल तक बच्चे को माँ बाप का कर्तव्य है उसको पढ़ाना। अगला क्वेश्चन है, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का वर्णन संविधान के किस भाग में निहित है? ये भाग नंबर चार। अगला क्वेश्चन है, दल बदल विरोधी कानून संविधान का कौन सा संशोधन है? ये बानवा संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी में हुआ था। लोकसभा की सदस्यता हेतु न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? पच्चीस वर्ष। लोकसभा के सदस्य पच्चीस वर्ष और राज्यसभा के तीस वर्ष। अगला क्वेश्चन है, सत्तासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2003 द्वारा निर्वाचन क्षेत्रों के परिसीमन का आधार किस जनगणना को निश्चित किया गया है? ये 2001 की जनगणना को। मूल अधिकार एवं राजनीति निर्देशक तत्वों में क्या अंतर है? मूल अधिकार वाद योग्य हैं जबकि नीति निर्देशक तत्व नहीं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनु के अनुसार राजनीतिक शक्ति का आधार है भारत की जनता। अगला क्वेश्चन है, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन किसे कहा जाता है? बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है। भारतीय संविधान किस प्रकार की नागरिकता प्रदान करता है? ये एकल नागरिकता प्रदान करता है। किस संविधान संशोधन में संविधान की प्रस्तावना में संशोधन किया गया था? ये बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा। संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। भारतीय संविधान में प्रदत्त मूल अधिकारों को निलंबित करने वाली संस्था है राष्ट्रपति। ब्रिटिश संसद द्वारा इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट कब पारित किया गया था? ये जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। संविधान बनाने वाली प्रारूप समिति ड्राफ्ट कमेटी के अध्यक्ष कौन थे? ये डॉक्टर बी आर अंबेडकर थे। संविधान को अनुच्छेद तीन सौ छप्पन संबंधित है। ये किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू करने से संबंधित है। तीन आपात उपबंध हैं। तीन सौ बावन, तीन सौ बावन या बाह्य आक्रमण और तीन सौ छप्पन, तीन सौ छप्पन किसी राज्य का जो है, किसी राज्य पर जो है राष्ट्रपति शासन लागू हो सकता है। अनुच्छेद तीन सौ साठ वित्तीय आपात। हमारे भारत में वित्तीय आपात अभी एक बार भी नहीं लगा है। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान में प्रथम संशोधन कब किया गया था? ये उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया था। कैबिनेट मिशन योजना में क्या संविधान संशोधन के निर्णय प्रस्तावित संविधान सभा को वयस्क मताधिकार के आधार पर निर्वाचन करने को स्वीकार किए गए थे? नहीं। किस वर्ग गोवा सहित अन्य पुर्तगाल बस्तियों को भारतीय संघ राज्य का क्षेत्र बनाया गया था? ये उन्नीस सौ बासठ में। संविधान में मूल कर्तव्यों को शामिल करने का विचार किस देश के संविधान से लिया गया है? ये सोवियत संघ के संविधान से, यानी यूएसए, संयुक्त राज्य अमेरिका से। ओ सिट, सोवियत संघ, रूस, यानी रूस के संविधान से लिया गया है मूल कर्तव्यों को शामिल करने का। ठीक है। राज्य के नीति निर्देशक तत्व एक ऐसा चेक है जिसका भुगतान बैंक की सुविधा अनुसार किया जाता है। ये कथन किसका है? के टी शाह का है। किसका है? के टी शाह का। अगला क्वेश्चन है, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के संशोधन हेतु क्या संसद को विशेष बहुमत कम से कम आधे राज्यों का अनुसमर्थन आवश्यक है? हाँ, किंतु सभी संशोधन, सभी संशोधन को नहीं। राष्ट्रपति निर्वाचन होने का पात्र बनने के लिए किस व्यक्ति की आयु पूर्ण होनी चाहिए? कितनी होनी चाहिए? वो पैंतीस वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो, भारत का नागरिक हो, पागल दिवालिया ना हो, किसी लाभ के पद पर ना हो। ये अर्हताएं होनी चाहिए राष्ट्रपति बनने के लिए।
उपराष्ट्रपति के चुनाव में मतदान मतदान होता है, ये होता है लोकसभा तथा राज्यसभा के सभी सदस्य। किसी अनुमति के बिना राज्य की विधानसभा में कोई धन विधेयक पेश नहीं किया जा सकता, राज्यपाल की अनुमति के बिना। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति का अभिभाषण कौन तैयार करता है? ये केंद्रीय मंत्रिमंडल। एक वर्ष में कम से कम कितनी बार संसद की बैठक होना आवश्यक है? दो बार। भारत में वह मंत्री जो संसद के दोनों सदनों में से किसी सदन का सदस्य नहीं है, उसे कितने समय समय बाद मंत्री पद से मुक्त होना पड़ता है? छः महीने बाद। अगर वो किसी यानी लोकसभा, राज्यसभा यानी संसद का सदस्य नहीं है किसी भी सदन का, तो उसको छः महीने बाद त्यागपत्र देना पड़ता है, या फिर छः महीने तक वो बहुमत हासिल कर ले, ठीक, सदस्यता हासिल कर ले, या रोल लोकसभा की या राज्यसभा की। किस राज्य का लोक लोकसभा व राज्यसभा में सबसे अधिक प्रतिनिधित्व है? उत्तर प्रदेश में। लोकसभा में अस्सी सीट सीटें हैं और राज्यसभा में इकतीस सीटें हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार का मुख्य विधि परामर्शदाता कौन है? भारत सरकार का महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। सांविधिक किस अनुसूची में केंद्र एवं राज्यों के बीच संवैधानिक शक्तियों का बंटवारा किया दिया जाता है? सातवीं अनुसूची में। राज्यसभा में राज्यों को प्रतिनिधित्व किस राज्य का है और कितना है? उत्तर प्रदेश का इकतीस है। भारत में राष्ट्रपति के चुनाव के लिए निर्वाचन मंडल के सदस्य कौन-कौन हैं? ये लोकसभा, राज्यसभा तथा राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। संविधान के किस अनुच्छेद में भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक के कर्तव्य और शक्तियां वर्णित हैं? ये अनुच्छेद एक सौ उनचास में। संविधान के किस अनुसूची में दल दल परिवर्तन के आधार पर अयोग्यताओं के बारे में उप, उपबंध है? ये दसवीं अनुसूची में दल बदल दल बदल दसवीं अनुसूची में जोड़ा गया है। भारत में राष्ट्रपति का चुनाव अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के आधार पर एकल संक्रमणीय मत द्वारा होता है। अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली तथा एकल संक्रमणीय मत मतदान का क्या तात्पर्य है? सभी विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों के मत तथा संसद के निर्वाचित सदस्यों के मत आपस में बराबर हों, ये अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली कहलाता है। एकल संक्रमणीय मत का तात्पर्य है कि मतदान वरीयता क्रम में दिया जाए। अगला क्वेश्चन है, पांडिचेरी के प्रशासक तथा अंडमान निकोबार द्वीप समूह के प्रशासक को क्या कहते हैं? उपराज्यपाल। बिहार में लोकसभा तथा राज्यसभा के लिए कितनी सीटें निर्धारित की गई हैं? बिहार में लोकसभा के लिए चालीस सीटें तथा राज्यसभा के लिए सोलह सीटें निर्धारित की गई हैं।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय संघ की कार्यपालिका का प्रधान राष्ट्रपति है और उनमें संघ के कार्यपालिका शक्ति निहित है। राष्ट्रपति इस शक्ति को प्रयोग किसकी सहायता से करता है? ये केंद्रीय मंत्रिमंडल की सहायता से करता है। कानून निर्माण हेतु प्रस्तावित विधेयक के बारे कितने वायन होते हैं? ये तीन वायन होते हैं। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति कितने समय अंतराल के पश्चात वित्त आयोग का गठन करता है? ये प्रत्येक पाँच वर्ष के बाद। संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर बी आर अंबेडकर के थे। इस समिति के सदस्य की संख्या कितनी थी? सात समिति सात थी। अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस भाग में मौलिक अधिकारों के प्रावधानों को शामिल किया गया है? ये भाग नंबर तीन में मौलिक अधिकार दिए गए हैं, अनुच्छेद नंबर पाँच से ग्यारह तक। कोशिट पाँच से नहीं, बारह से बारह से पैंतीस तक। अगला क्वेश्चन है, संविधान में प्रेस की स्वतंत्रता का अलग से उल्लेख नहीं है। ये स्वतंत्रता किस अनुच्छेद में अंतर्निहित है? अनुच्छेद उन्नीस फर्स्ट का में। अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा तथा लोकसभा के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? ये लोकसभा अध्यक्ष करता है। संयुक्त संसदीय समिति के अध्यक्ष का मनोनयन किसके द्वारा किया जाता है? ये किया जाता है लोकसभा अध्यक्ष द्वारा। धन विधेयक संबंध में राज्यसभा को किस प्रकार का अधिकार है? केवल सिफारिशी अधिकार है। लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्रों का परिसीमन कौन करता है? ये परिसीमन आयोग करता है। भारत में उच्च न्यायालयों की संख्या कितनी है? उच्च न्यायालयों की संख्या 25 है। भारत में वर्तमान में कुल कितने राज्य हैं? 28 राज्य हैं, एट यूनियन टेरिटरी। यदि कोई व्यक्ति अपनी इच्छा से विदेशी राज्य की नागरिकता अर्जित कर लेता है तो उसकी भारतीय नागरिकता क्या होगी? स्वतः समाप्त हो जाती है। अगला क्वेश्चन है, भारत में संविधान सभा का गठन किस योजना के प्रस्ताव के अनुसार किया गया था? ये कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत किया गया था। अनुसूचित एवं जनजाति क्षेत्रों के प्रशासन के संबंध में प्रावधान संविधान की किस अनुसूची में किया गया है? पांचवीं एवं छठी अनुसूची में किया गया है। संविधान का प्रारूप समिति सभा ने कब स्वीकृत किया गया था? छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को किया गया था। सर्वप्रथम किस अधिनियम के द्वारा भारत के प्रांतों में आंशिक उत्तरदायी शासन शासन की व्यवस्था की गई है? ये उन्नीस सौ उन्नीस के भारत शासन अधिनियम द्वारा की गई है। भारत के शासनाध्यक्ष का संबोधन किसके लिए किया गया? ये प्रधानमंत्री के लिए किया गया है। संविधान के किस भाग को भारत का मैग्ना कार्टा कहा गया है? ये भाग नंबर तीन को भारत का मैग्ना कार्टा कहा गया है। विधान परिषद विधान परिषदों में सर्व सर्वप्रथम किस अधिनियम के अंतर्गत भारतीयों को प्रतिनिधित्व कहा गया है? ये उन्नीस सौ नौ के अधिनियम के अंतर्गत।
पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास के मध्य भारत का राजनीतिक दर्जा क्या है? ब्रिटिश राष्ट्र राष्ट्रकुल का एक अधिराज्य। किसकी अनुमति से कोई भारतीय नागरिक विदेशी सरकार से कोई उपाधि या सम्मान प्राप्त कर सकता है? भारत के राष्ट्रपति के अनुमति से। संविधान के किस संशोधन द्वारा मौलिक अधिकारों की संख्या घटा दी गई है? ये चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा। राजस्थान उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? ये जोधपुर में स्थित है। भारत के प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? सुकुमार सेन थे। भारत की सर्वोच्च विधि क्या है? संविधान। अगला क्वेश्चन है, सामान्य न्याय निःशुल्क विधि सहायता का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद उनतालीस ए में है। भारतीय संविधान की संघ और राज्यों के बीच शक्ति विभाजन की विधि किस देश के संघ की प्रेरणा पर आधारित है? ये कनाडा के संघ की प्रेरणा पर आधारित है। संसद का अधिवेशन प्रारंभ होने के कितने दिन पश्चात अध्यादेश अप्रभावी हो जाता है यदि इस बीच संसद एक प्रस्ताव द्वारा उस पर अपनी स्वीकृति न दे? छह सप्ताह बाद। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकार को ग्राम पंचायतों को संगठित करने का निर्देश देता है? अनुच्छेद नंबर चालीस। भारतीयों को सत्ता हस्तांतरण का उल्लेख सर्वप्रथम कब किया गया? ये किया गया था क्रिप्स प्रस्ताव 1942। ब्रिटिश ब्रिटिश संसद के लिए चुने जाने वाले प्रथम भारतीय थे दादा भाई नौरोजी थे। भारत की स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? ये जे बी कृपलानी थे। ये कथन किसका है? भारत का संविधान संघीय क्रम है और एकात्मक अधिक है। केसी व्हीकर का। एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय किस देश में स्थित है? ये फिलीपींस मनीला शहर में स्थित है। बियरर बॉन्ड स्कीम का उद्देश्य क्या है? ये काले धन की स्कीम है। अगला क्वेश्चन है, ब्याज दर किसी नीति से संबंधित है? मौद्रिक नीति से संबंधित है। राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब किया गया था? ये उन्नीस सौ बासठ में किया गया था। शेयर बाजार में अल्फा फैक्टर का क्या अर्थ है? वह अवधारणा जो किसी शेयर को अंतर्निर्दिष्ट अस्थिरता का मापन करती है। सदस्य संख्या के आधार पर भारत की सबसे बड़ी ट्रेड यूनियन है, ये है I N T U C INTUC. किस अधिनियम के द्वारा भारत में वर्ग, जाति और धर्म आदि के आधार पर पृथक निर्वाचन क्षेत्र बनाने का प्रावधान किया गया है? ये भारत सरकार अधिनियम 1909 के अंतर्गत मार्ले मिंटो सुधार। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय परिषद के संबंध में उपबंध संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? ये अनुच्छेद दो में वर्णित है। सरकार उपक्रम समिति, वित्तीय समिति में कुल 22 सदस्य होते हैं। लोक लोकसभा एवं राज्यसभा के कितने सदस्य होते हैं? लोकसभा के 15 और राज्यसभा के सात सदस्य होते हैं। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान उच्च न्यायालय एवं इलाहाबाद उच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई थी? ये उन्नीस सौ उनचास और अठारह में। अगला क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन के द्वारा राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री लोकसभा के निर्वाचित संबंधी विवाद न्यायालय के क्षेत्राधिकार से बाहर किया गया है? ये उनतालीसवां संविधान संशोधन 1975। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित बात का वर्णन है? यह अनुच्छेद 19 में वर्णन है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति किस सूची के विषय पर अध्यादेश जारी नहीं कर सकता? ये राज्य सूची पर। सर्वप्रथम किस राज्य में लोक अदालत आयोजित की गई थी? ये गुजरात में। अगला क्वेश्चन है, बयालीसवें संविधान संशोधन किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया है? ये अनुच्छेद इक्यावन ए में जोड़ा गया है। संविधान के संरक्षक के रूप में सर्वोच्च न्यायालय का अधिकार विश्व के किस संविधान संशोधन से लिया गया है? ये इस किस संविधान से लिया गया? ये लिया गया संयुक्त राज्य अमेरिका से, यानी सर्वोच्च न्यायालय किस कहाँ से लिया गया? संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया है। भारत की प्रभुसत्ता किस किसमें निहित है? भारत की जनता पर निहित है, भारत की जनता पर निहित। विश्व के एकमात्र हिंदू राष्ट्र का नाम बताइए। ये नेपाल। भारत का प्रथम विधि अधिकारी कौन है? भारत का महान्यायवादी। भारत का भारत को संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतांत्रिक गणराज्य कब घोषित किया गया था? ये 26 जनवरी 1950 को घोषित किया गया था। मूल अधिकारों को सर्वप्रथम किस देश में संवैधानिक मान्यता प्रदान की गई? ये संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए। अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन कौन करता है? ये राज्यसभा यानी दो बटे तीन बहुमत से। लोकसभा में विपक्षी दल के नेता के रूप में मान्यता प्राप्त करने के लिए दल द्वारा न्यूनतम कितने प्रतिशत सीटें प्राप्त करनी आवश्यक होती हैं? दस प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है, संविधान सभा की पहली बैठक किस दिन प्रारंभ हुई थी? 9 दिसंबर 1946 को। संविधान निर्माण की दिशा में पहला कार्य उद्देश्य प्रस्ताव है। ये 22 जनवरी उन्नीस को यह प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया? ये जवाहरलाल नेहरू ने किया। मूल संविधान में राज्यों के चार अलग अलग प्रवर्गों को समाप्त करने के लिए किसकी अध्यक्षता में राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किया गया था? ये किया गया था फजल अली की अध्यक्षता में। संपत्ति का अधिकार किस प्रकार का अधिकार है? ये वैधानिक अधिकार है। किस वर्ष संसद ने अनटचेबिलिटी अधिनियम को संशोधित कर सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम के मान से पा, पारित किया था? ये उन्नीस सौ छिहत्तर।
अगला क्वेश्चन, यह अनुच्छेद सत्रह में दिया गया है। किस संविधान संशोधन अधिनियम ने राज्य के नीति निर्देशक तथ्यों को मौलिक अधिकारों की अपेक्षा अधिक प्रभावशाली बना बनाया? ये बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा। भारत के कौन से राष्ट्रपति द्वितीय संसद सेकेंड प्रीफरेंस के मतों की गणना के फलस्वरूप अपना निश्चित कोटा प्राप्त करने कर निर्वाचित हुए? ये हुए थे बीवी गिरी। अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत वित्तीय आपातकाल की व्यवस्था है? अनुच्छेद 360 के अंतर्गत। भारतीय संविधान कौन सी नागरिकता प्रदान करता है? एकल नागरिकता प्रदान करता है। प्रथम पंचायती राज व्यवस्था का उद्घाटन पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को किस स्थान पर किया गया था? ये नागौर राजस्थान में किया था। लोकसभा का कोरम कुल सदस्य संख्या का कितना होना चाहिए? वन बाई टेन होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, पंचायती योजना का अनुमोदन तथा पुनर्निरीक्षण के द्वारा किया जाता है। ये राष्ट्रीय विकास परिषद। राज्य स्तर पर मंत्रियों की नियुक्ति कौन करता है? ये राज्यपाल करता है। नए राज्य के गठन तथा सीमा परिवर्तन का अधिकार किसे है? ये संसद को है। संसद 79 अनुच्छेद में है। भारत में लोकसभा किसके द्वारा भंग की जाती है? ये प्रधानमंत्री के त्याग पत्र के द्वारा। भारतीय संविधान में संघ की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित है? राष्ट्रपति में निहित है। राज्यसभा का सर्वप्रथम गठन कब हुआ था? तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन को हुआ था। संसद का कोई सदस्य अपने अध्यक्ष की पूर्व अनुमति के बिना कितने दिनों तक सदन में अनुपस्थित रहे तो उसका स्थान रिक्त घोषित कर दिया जाता है। अगर वो बिना सूचना के साठ दिन तक अनुपस्थित रहे तो उसका स्थान रिक्त कर दिया जाता है। लोकसभा अध्यक्ष को कौन चुनता है? ये लोकसभा के सदस्य, लोकसभा के सदस्य एक प्रोटेम स्पीकर बनाया जाता है। प्रोटेम स्पीकर चुनाव कराता है, तो उसमें जिसका बहुमत होता है लोकसभा के सदस्यों द्वारा उसी को है लोकसभा स्पीकर बना दिया जाता है। क्या संघ शासित क्षेत्र भी राज्यसभा में अपना प्रतिनिधित्व भेजता है? ये हाँ भेजता है। केंद्र सरकार का संवैधानिक प्रावधान कौन होता है? ये राष्ट्रपति होता है। राष्ट्रपति पद के चुनाव संबंधित विवादों को किसके निर्देशन में किया जाता है? ये सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश के सर्व किया जाता है। देसी नरेशों के प्रिवी पुरुषों को विशेषाधिकारों को किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा समापन किया गया था? छब्बीसवें संविधान संशोधन द्वारा। संविधान सभा का गठन किसकी सिफारिश पर किया जाता है? ये कैबिनेट मिशन योजना की सिफारिश पर किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, संविधान का कौन सा अनुच्छेद सामाजिक समानता का अधिकार प्रदान करता है? ये अनुच्छेद पंद्रह। संवैधानिक संशोधन के लिए विधेयक को संसद के किस सदन में पेश किया जाता है? ये किसी भी सदन में पेश नहीं किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति पद पर सबसे कम अवधि के लिए पदारूढ़ रहने वाले व्यक्ति कौन है? ये डॉक्टर जाकिर हुसैन है। राज्यों का भाषाई आधार पर गठन किस वर्ष किया गया था? ये उन्नीस सौ तिरपन में किया गया था। भाषाई के आधार पर उन्नीस सौ तिरपन में किया गया था। सबसे पहला जो है आंध्र प्रदेश को अलग किया गया था। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद को संविधान की आत्मा के नाम से जाना जाता है? अनुच्छेद बत्तीस को डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने संविधान की आत्मा कहा है। बिहार विधानसभा में सदस्यों की संख्या कितनी है? दो सौ तैंतालीस। लोकसभा चुनाव क्षेत्र का परिसीमन किस वर्ष की जनगणना के बाद किया गया था? ये दो हज़ार छब्बीस। अगला क्वेश्चन है, गोवा को किस राज्य वर्ष का दर्जा दिया गया है? ये दिया गया है उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी में। नगर निगम के सर्वोच्च अधिकारी को क्या कहते हैं? महापौर कहते हैं। प्रथम लोकसभा चुनाव में कितने राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता दी गई थी? ये चौदह। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री का सचिवालय किसके अधीन आता है? ये गृह मंत्रालय के अधीन आता है। अगला क्वेश्चन है, संविधान सभा द्वारा पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियाँ हैं? इसमें तीन सौ पचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियाँ थी। मूल संविधान में तीन सौ पचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियाँ थी और बाईस भाग थे। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में कितने भागों में विभाजित है? ये बाईस भागों में विभाजित है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्र भारतीय संविधान के अंतर्गत संविधान में संशोधन संबंधी पहल का अधिकार किसे है? भारतीय संसद को है। कौन सा अधिकार अब आपातकाल में भी समाप्त या सीमित नहीं किया जा सकता? ये व्यक्तिगत स्वतंत्रता और जीवन की सुरक्षा का अधिकार। संविधान के अनुच्छेद 24 के अंतर्गत कितने वर्ष से कम आयु वाले किसी बालक को कारखाने या खानों या किसी जोखिम भरे काम में नियुक्त नहीं किया जा सकता? ये चौदह वर्ष। संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में किस प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है? संविधान संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है, ये दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुसार भारत का स्वरूप क्या है? ये संघीय स्वरूप, संघीय राज्य है। स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? चक्रवर्ती राजगोपालाचारी थे। यदि कोई सरकार निर्देश तत्व की अपेक्षा करती है तो उसे निश्चित ही इसके लिए मतदाताओं के समक्ष उत्तराधि उत्तरदायी होना पड़ेगा। ये कथन किसका है? ये डॉक्टर बी आर अंबेडकर का है। अगला क्वेश्चन है, मताधिकार के लिए न्यूनतम आवश्यक आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष किस संविधान संशोधन के द्वारा की गई थी? ये इकसठवें संविधान संशोधन के द्वारा की गई थी। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति पर महाभियोग का आरोप संसद के किस सदन द्वारा लगाया जा सकता है? ये संसद के किसी भी सदन द्वारा। संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान है? यह अनुच्छेद नंबर 123। राष्ट्रपति अध्यादेश 123, अनुच्छेद नंबर 123। और राज्यपाल की बात करें तो ये 213 के अंतर्गत अध्यादेश जारी कर सकता है। अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रपति किसी ऐसे प्रश्न पर जिसमें विधि और तथ्य के प्रश्न अंतर्ग्रस्त हों जिससे परामर्श प्राप्त कर सकता है, ये ये प्राप्त कर सकता है सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश से। सर्वप्रथम किस अधिनियम के द्वारा भारत में उत्तरदायी शासन की स्थापना की गई? ये 1919 के भारत शासन अधिनियम द्वारा। संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। अखिल भारतीय कांग्रेस ने किस वर्ष ये प्रस्ताव पारित किया कि भारत की जनता स्वयं बिना किसी विदेशी हस्तक्षेप के अपने संविधान का निर्माण करेगी? ये 1936 में कहा गया था। वर्तमान में भारतीय नागरिकों को कितने मौलिक अधिकार प्राप्त हैं? छह मौलिक अधिकार हैं। मौलिक अधिकारों की सुरक्षा हेतु न्यायालय कितने प्रकार के हैं? ये रिट जारी करता है पांच प्रकार की। अगला क्वेश्चन है, लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता का उल्लेख संविधान किस अनुच्छेद में किया गया है? अनुच्छेद 16 में किया गया है। किसी विधेयक को धन विधेयक के रूप में कौन प्रमाणित करता है? ये लोकसभा अध्यक्ष करता है। सर्वप्रथम भारतीय राज्य व्यवस्था का उद्घाटन पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को किस स्थान पर किया था? ये नागौर राजस्थान में किया था। योजना आयोग के उपाध्यक्ष को भारत सरकार के सरकारी वरीयता क्रम से किसके समक्ष दर्जा दिया गया है? ये केंद्रीय कैबिनेट मंत्री के समक्ष। किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में दल बदल विरोधी विधेयक पास हुआ था? ये डाक ये राजीव गांधी के कार्यकाल में। संविधान के किस अनुच्छेद में नागरिक न्यायपालिका के कार्यपालिका से पृथक की बात कही गई थी? अनुच्छेद 50 में। उच्चतम न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश कौन थी? ये फातिमा बीवी थी। अगला क्वेश्चन है, संविधान में वर्तमान में कितने अनुच्छेद तथा अनुसूचियां हैं? ये वर्तमान में 444 अनुच्छेद और 12 अनुसूचियां हैं। संविधान की प्रस्तावना में संशोधन करके क्या शब्द जोड़े गए हैं? ये पंथ निरपेक्ष, समाजवादी और अखंडता शब्द जोड़े गए हैं। पंथ निरपेक्ष, समाजवादी और अखंडता शब्द जोड़े गए हैं। राज्य की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित है? ये राज्यपाल में निहित है। कैबिनेट मिशन योजना के अंदर अनुसार संविधान सभा में कुल कितने सदस्य होने थे? ये तीन सौ उन्यासी, तीन सौ नवासी यानी थ्री एट नाइन।
संविधान सभा का गठन किसकी सिफारिश पर किया गया था? ये कैबिनेट मिशन योजना की सिफारिश पर किया गया था। अगला क्वेश्चन है, भारत स्वाधीनता अधिनियम को किस दिन ब्रिटिश सम्राट की स्वीकृति मिली थी? ये 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को मिली थी। जब भारत स्वतंत्र हुआ उस समय ब्रिटेन में किस दल की सरकार थी? ये लेबर पार्टी की सरकार थी। संविधान की प्रस्तावना में हमारे देश का कौन सा नाम उल्लिखित है? ये उल्लिखित है भारत इंडिया। भारतीय संसद की कार्यवाही में बिना सदस्यता प्राप्त किए कौन भाग ले सकता है? ये भारत का महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया भाग ले सकता है, लेकिन वोटिंग करने का अधिकार नहीं है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवाद और धर्मनिरपेक्षता को किस संविधान संशोधन के अंतर्गत शामिल किया गया है? ये बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा जोड़ा गया है। भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद के तहत अनटचेबिलिटी को समाप्त कर दिया गया? ये अनुच्छेद नंबर सत्रह के अंतर्गत। संघात्मक प्रणाली के उठे विवा-, विवादों को सुलझाने के लिए संविधान में विशेष प्रावधान की व्यवस्था की गई है। इसके लिए सर्वोच्च न्यायालय को केंद्र और राज्यों के बीच संवैधानिक झगड़ों के निर्णय का अधिकार दिया गया है। संविधान के किस अनुच्छेद के तहत इसका प्रावधान है? अनुच्छेद एक सौ इकतीस के अंतर्गत। राष्ट्रपति का अभिभाषण कौन तैयार करता है? केंद्रीय मंत्रिमंडल मंडल तैयार करता है। पंचायत के चुनाव कराने के लिए निर्णय किसके द्वारा लिया जाता है? ये राज्य सरकार द्वारा लिया जाता है। उन्यासी वां संविधान संशोधन किससे संबंधित है? ये अनुसूचित जाति एवं जनजाति के लोगों को लोकसभा और राज्यसभा विधानसभाओं में आरक्षण से संबंधित है। संविधान सभा से मुस्लिम लीग के बहिष्कार का प्रमुख कारण क्या था? मुस्लिम लीग मुसलमानों के लिए एक अलग संविधान सभा चुनना चाहती थी। संविधान के निर्माण की दिशा में उल्लेखनीय योगदान देने वाले उद्देश्य उद्देश्य प्रस्ताव का संबंध किससे है? ये पंडित जवाहरलाल नेहरू से है। संविधान की प्रस्तावना में वर्णित लोकसभा को किस रूप में स्वीकार किया गया? ये सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक लोकसभा के रूप में स्वीकार किया गया है। भारत के प्रथम राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का निर्वाचन किसने किया था? ये किया था संविधान सभा ने। उद्देश्य प्रस्ताव में वर्णित विचारों को संविधान सभा ने संविधान के किस भाग में स्थान दिया है? ये प्रस्तावना में स्थान मिला है। किस समिति की सिफारिशों के आधार पर संविधान में मौलिक कर्तव्यों से संविधान संबंधित प्रावधानों की व्यवस्था की गई है? स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश के आधार पर। अगला क्वेश्चन है, संविधान के अनुच्छेद बहत्तर फर्स्ट गा की व्यवस्था के अनुसार कौन मृत्युदंड को क्षमा कर देता है? केवल राष्ट्रपति। दल बदल से संबंधित किसी विवाद पर अंतिम निर्णय किसका होता है? ये सदन के अध्यक्ष या सभापति का। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान में सम्मिलित समवर्ती सूची किस देश के संविधान के आधार पर सम्मिलित की गई है? ऑस्ट्रेलिया के संविधान के आधार पर। अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित प्रावधान संविधान की किस अनुसूची में दिया गया है? ये पांचवें अनुसूची में दिया गया है। भारत सरकार में विभिन्न मंत्रालयों और विभागों ने कार्यों का बंटवारा कौन करता है? ये मंत्रिमंडल मंडल सचिवालय करता है। अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार ने 1956 में संशोधन के किस संशोधन द्वारा जम्मू कश्मीर राज्य को भारत का प्रांत बनाया था? ये सातवां संविधान संशोधन के द्वारा। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के वेतन आदि किस न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन आदि के बराबर रखे गए हैं? ये उच्चतम न्यायालय के। देश में केन केवल दो संघ राज्य क्षेत्रों में विधानसभाएं हैं। ये संघ राज्य क्षेत्र कौन कौन हैं? ये दिल्ली और पांडिचेरी। जम्मू एंड कश्मीर राज्य की विधानसभा में राज्यपाल कितनी महिलाओं को नामजद करता है? ये मात्र दो। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा बेगार और बलात् श्रम को प्रतिषिद्ध किया गया है? प्रतिषेध सिद्ध किया गया है। यह अनुच्छेद तेईस द्वारा। संविधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त किस शब्द का तात्पर्य है कि भारत का राज्याध्यक्ष वंशानुगत नहीं होगा? ये गणतंत्र। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर महाभियोग लगाने का प्रावधान है? ये अनुच्छेद 124 के अंतर्गत। अगला क्वेश्चन है, भारत का संसदीय प्रजातंत्र किस देश से प्रभावित है? ये ब्रिटेन से प्रभावित है। सर्वप्रथम किस अधिनियम के द्वारा भारत में उत्तरदायी शासन की स्थापना की गई है? ये अनुच्छेद, ये सर, ये की गई है 1919 के भारत शासन अधिनियम द्वारा। जम्मू कश्मीर भारत सरकार भारत संघ का एकमात्र ऐसा राज्य है जिसका पृथक संविधान है। ये संविधान किस वर्ष अंगीकार एवं लागू किया गया था? ये किया गया था 26 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन में। भारतीय संविधान की सर्वोच्चतम प्रकृति है एकात्मक लक्षणों से युक्त संघात्मक। अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ तिरपन में गठित राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष यानी न्यायमूर्ति फजल अली थे। प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण किस अनुच्छेद के अंतर्गत दिया गया है? अनुच्छेद 21 के तहत दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, भारत में सरकार ने 1956 में संशोधन संविधान के किस संशोधन द्वारा जम्मू एंड कश्मीर को भारत का प्रांत बनाया? ये सातवां संविधान संशोधन। अगला क्वेश्चन है, भारतीय जनता पार्टी की स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में भारतीय जनसंघ के रूप में किसके नेतृत्व में हुई थी? ये श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नेतृत्व में हुई थी। अगला क्वेश्चन है, किस किस सदस्य द्वारा सरकार की किन्हीं विशेष नीतियां या कार्यवाही की आलोचना के उद्देश्य से लाए गए प्रस्ताव को क्या कहा जाता है? ये निंदा प्रस्ताव। किसी पक्ष के कोई पद या मताधिकार के लिए दावा करने पर राज्य उसकी वैधता की जांच जिस न्यायालय उपचार द्वारा करता है उसे क्या कहा जाता है? उसे कहते हैं अधिकार परीक्षा। भारतीय संविधान में एकल नागरिकता का प्रावधान लिया गया है, ये ब्रिटेन के संविधान संविधान से लिया गया है। राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? ये बीजी खरे थे। भारतीय संविधान में लोक लेखा लोक लोक सेवा आयोग का प्रावधान किया गया है, ये अनुच्छेद 315 के अंतर्गत किया गया है। अगला क्वेश्चन है, संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज संस्था संस्थाओं में सम्मिलित किए गए विषयों की संख्या है, ये उनतीस है। भारतीय संघ का राष्ट्रपति किसके परामर्श से कार्य करता है? ये प्रधानमंत्री के। किस संवैधानिक संशोधन द्वारा यह तय किया गया है कि राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की राय मानने के लिए बाध्य होगा? ये बयालीसवें संविधान संशोधन। अगला क्वेश्चन है, जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में अंतरिम सरकार का गठन कब हुआ था? ये सितंबर 1946 में हुआ था। संविधान सभा में किस प्रांत के प्रतिनिधि सर्वाधिक थे? ये संयुक्त प्रांत के। पंचायत का चुनाव कराने के लिए निर्णय कौन लेता है? ये राज्य सरकार लेती है। अगला क्वेश्चन है, किसने कहा था आयरलैंड के राष्ट्रपति की तरह भारत का राष्ट्रपति भी अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के उल्लेख होने पर संशोधन विधेयक पर अपनी स्वीकृति नहीं दे सकता? यानी दुर्गादास बसु। राष्ट्रपति किसने एंग्लो इंडियन कितने एंग्लो इंडियन सदस्य लोकसभा में मनोनीत कर सकता था? दो कर सकता था। अब संशोधन यानी 104 में इसको समाप्त कर दिया गया है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की सेवानिवृत्ति की आयु कितनी होती है? ये पैंसठ वर्ष।
उपराष्ट्रपति के चुनाव में प्रधानमंत्री कब मतदान का अधिकार अधिकारी नहीं होता है? जब वह संसद का सदस्य नहीं होता है तब उसका मतदान का अधिकारी नहीं होता है। राज्यपाल अपने विवेकाधीन कृत्यों के अनु, अनुपालन में किसके नियंत्रण के अधीन कार्य करता है? राष्ट्रपति के। भारत के किस राष्ट्रपति का चुनाव आम सहमति से हुआ? ये नीलम संजीव रेड्डी। अगला क्वेश्चन है, कोई केंद्रीय मंत्री कब लोकसभा में मतदान का अधिकारी नहीं होता है? ये जब लोकसभा सदस्य नहीं हो। संविधान के अनुसार केंद्रीय मंत्री परिषद में अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं? ये संविधान में इस संबंध में किसी सीमा का उल्लेख नहीं किया गया है। केंद्र सरकार के मंत्री व्यवहारिक एवं संवैधानिक रूप से किसके प्रसाद प्रयत्न अपना पद ग्रहण करते हैं? ये राष्ट्रपति तथा प्रधानमंत्री। अगला क्वेश्चन है, प्रदेश सरकार के मंत्री व्यवहारिक एवं संवैधानिक रूप से किसके प्रसाद प्रयत्न अपना पद ग्रहण करते हैं? राज्यपाल के समक्ष। संविधान के अंतर्गत मूल अधिकारों को लागू करवाने की जिम्मेदारी किसकी है? ये सर्वोच्च न्यायालय तथा उच्च न्यायालयों की। अगला क्वेश्चन है, मूल अधिकारों के उल्लंघन की स्थिति में किस अनुच्छेद के अंतर्गत व्यक्ति सीधे सर्वोच्च न्यायालय में आवेदन कर सकता है? यह अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत। नागरिकों के मूल कर्तव्य संविधान में कहा कह दिया गया है कि संविधान के भाग चार ए में। किस रिट का शताब्दिक अर्थ होता है? What what is your authority? ये होता है क्यो वारंटो का। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के अंतर्गत किस आयु तक के बच्चों के लिए सरकार निःशुल्क तथा अनिवार्य शिक्षा दिलाने का दायित्व है? ये चौदह वर्ष की आयु तक के। भारत के वह राष्ट्रपति जो पूर्व में लोकसभा के अध्यक्ष भी रह चुके हैं, ये नीलम संजीव रेड्डी। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति की अनुमति हेतु भेजे गए किसी विधेयक पर राष्ट्रपति कब तक अपनी अनुमति देने के लिए बाध्य है? संविधान संविधान ने कोई समय सीमा निश्चित नहीं की है। 26 जनवरी 1950 से 12 जनवरी उन्नीस सौ बावन के मध्य सरकार अंतरिम राष्ट्रपति कौन है? ये डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगला क्वेश्चन है, धन विधेयक को संसद के किस सदन में प्रस्तुत किया जाता है? ये लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है। संसद के प्रत्येक सदन की बैठक की कार्यसूची में पहला विषय कौन होता है? ये प्रश्नकाल होता है। किस संविधान के तहत केरल भूमि सुधार कानूनों को नवी अनुसूची में स्थान दिया गया है? ये उनतीसवें संविधान संशोधन द्वारा। किस अनु अनुच्छेद के तहत धार्मिक स्वतंत्र धार्मिक व्यय के लिए निश्चित धन पर कर की अदायगी छूट प्रदान की गई? यह अनुच्छेद 27 के तहत। उन्नीस सौ बावन ईस्वी के आम चुनाव के समय कितने दलों का निर्वाचन आयोग द्वारा राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता प्रदान की गई है? ये चौदह दलों को। अगला क्वेश्चन है, संविधान सभा ने प्रारूप संविधान में अनुच्छेदवार विचार विमर्श करना कब से प्रारंभ किया है? पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ अड़तालीस। संविधान सभा के अंतिम दिन सभा के पटल पर भारतीय संविधान की कितनी प्रतियां रखी गई हैं जिन पर सभी सदस्यों के हस्ताक्षर किए गए थे? तीन। अगला क्वेश्चन है, सर्वप्रथम राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को की गई। दूसरी बार राष्ट्रपति आपात की उद्घोषणा कब की गई थी? ये तेरह दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को की गई थी। अगला क्वेश्चन है, जब राष्ट्रपति द्वारा वित्तीय आपात की उद्घोषणा की जाती है तब संसद द्वारा इसका अनुमोदन कितने दिनों के अंतर्गत किया जाता है? ये दो माह के अंतर्गत। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि संघ के लिए एक संसद होगी जो राष्ट्रपति और, और दोनों सदनों से मिलकर बनेगी, जिसके नाम क्रमशः राज्यसभा और लोकसभा होंगे? अनुच्छेद 79 के अंतर्गत एक संसद होगी। किस अनुच्छेद के तहत सर्वोच्च न्यायालय को ये अधिकार दिया गया है कि सैनिक न्यायालय को छोड़कर वह भारत के अन्य किसी न्यायालय अथवा न्यायमंडल के निर्णय के विरुद्ध सर्वोच्च न्यायालय में अपील करने की अनुमति प्रदान करे, यानी अनुच्छेद 135 के अंतर्गत। अगला क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन के माध्यम से व्यवस्था की गई है कि अब राज्यों को प्रत्यक्ष केंद्रीय केंद्रीय करों से प्राप्त कुल धनराशि उनतीस प्रतिशत हिस्सा मिलेगा? अस्सीवें संविधान संशोधन 2000 ईस्वी। ये संविधान संशोधन अधिनियम अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे में लागू हुआ था। अगला क्वेश्चन है, किस महाधिकारी को अपने कर्तव्यों के पालन में भारत के राज्य क्षेत्र में सभी न्यायालयों की उपाधि उपस्थिति होने का अधिकार प्रदान किया गया है? ये महान्यायवादी की। अगला क्वेश्चन है, संविधान का प्रारूप कर प्रारूप करने के लिए संविधान सभा द्वारा प्रारूप समिति का गठन कब किया गया था? ये 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को किया गया था। संविधान सभा को अंतिम दिन कौन सा था जिस दिन संविधान सभा के सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर किए, यानी 24 जनवरी 1950। अगला क्वेश्चन, संविधान सभा को अंतरिम संसद में किस दिन परिवर्तित किया गया था? ये 26 जनवरी 1950। यदि कोई व्यक्ति अपनी इच्छा से विदेशी राज्य की नागरिकता अर्जित कर लेता है तो उसकी भारतीय नागरिकता क्या होगी? भारतीय नागरिकता स्वतः समाप्त हो जाएगी। किस अनुच्छेद द्वारा भारतीय नागरिकता को छह प्रकार की स्वतंत्रता प्रदान की गई है? ये अनुच्छेद 19 के अंतर्गत छह प्रकार की स्वतंत्रताएं हैं। धन विधेयक पर राज्यसभा की मृत्यु उनके कार्यकाल के दौरान केवल सिफारिश के आधार पर। भारत के किन राष्ट्रपतियों की मृत्यु उनके कार्यकाल के दौरान हुई है? ये डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और फखरुद्दीन अली अहमद की हुई है। अगला क्वेश्चन है, राज्य की कार्यपालिका शक्ति का प्रावधान कौन होता है? ये मुख्यमंत्री और राज्यपाल। राज्यपाल। जम्मू कश्मीर के विषय में संसद की आधिकारिकता किन विषय तक है? ये केवल संघ सूची में वर्णित विषय तक। राज्य के निम्न एवं उच्च सदन क्या कहलाते हैं? क्रमशः ये विधानसभा और विधान परिषद कहलाते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री का व्यक्तिगत उत्तरदायित्व किसके प्रति है? ये राष्ट्रपति के प्रति है। महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल का कार्यकाल कितने दिनों का होता है? ये राष्ट्रपति की इच्छा के अनुसार। सर्वोच्च एवं उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को सिद्ध कदाचार या असमर्थता के आधार पर हटाने का प्रस्ताव कहाँ पेश किया जा सकता है? ये किया जा सकता है संसद के किसी भी सदन में। उस वित्त मंत्री का नाम बताइए जिसने सन उन्नीस सौ बावन में भारत का पहला आम बजट प्रस्तुत किया था। ये पी के शनमुखम शेट्टी ने। अगला क्वेश्चन है, भारत, भारतीय संविधान के निर्णय के समय संवैधानिक सलाहकार कौन थे? ये बी एन राव थे। राष्ट्रपति पद के चुनाव संबंधित विवाद को किसे निर्देशित किया जाता है? ये सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को किया जाता है। आपातकाल के दौरान किस प्रकार की अधीनता के अधिकार को समाप्त या सीमित नहीं किया जा सकता? ये जीवन और शारीरिक स्वतंत्रता को। किसी नज़रबंद व्यक्ति को अपनी रिहाई के लिए सबसे उचित याचिका कौन सी है? ये बंदी प्रत्यक्षीकरण। यदि कोई अभियुक्त अपने बचाव के लिए वकील की सहायता लेना चाहता है तो भारतीय संविधान में क्या व्यवस्था है? उसे अपनी पसंद का वकील करने का संवैधानिक अधिकार है। भारतीय सभा में सभा में की प्रस्तावना में न्याय शब्द का प्रयोग किस अर्थ में हुआ था? ये सामाजिक और आर्थिक और राजनीतिक न्याय के आधार पर। लोकसभा में अनुसूचित जातियों के लिए अरुणाचल प्रदेश में कितनी आरक्षित सीटें हैं? सीटें हैं शून्य। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान में कितनी भाषाओं को राजभाषा का दर्जा प्रदान किया गया है? ये बाईस भाषाएं हैं। कितनी भाषाएं हैं? बाईस भाषाएं। अनुच्छेद नंबर, भाग नंबर सत्रह के अंतर्गत अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस से लेकर तीन सौ उनचास तक। अगला क्वेश्चन है, संविधान में अंतर्निर्दिष्ट राष्ट्र अंतर्निर्दिष्ट राष्ट्र राष्ट्रीय आपातकाल को उद्घोषणा राष्ट्रपति द्वारा अब तक कितनी बार की गई है? तीन बार की गई है। संविधान के किस अनुच्छेद में निहित प्रक्रिया के अनुसार संविधान में संशोधन करने का प्रावधान है? अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में। संविधान संशोधन के लिए विधेयक संसद के किस सदन में पेश किया जा सकता है? ये संसद के किसी भी सदन में पेश किया जा सकता है। संविधान संशोधन प्रक्रिया में क्या जन्म जनमत संग्रह की व्यवस्था है? ये नहीं है। अगला क्वेश्चन है, संविधान के आधारभूत ढांचे को सुरक्षित रखने का सिद्धांत सर्वोच्च न्यायालय ने किस मामले में प्रतिपादित किया था? के ये केशवानंद भारतीय मामले उन्नीस सौ तिहत्तर। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में हमारे देश का क्या नाम उल्लिखित था? ये भारत और इंडिया। अगला क्वेश्चन है, भारत में किस राज्य में सबसे पहले राष्ट्रपति शासन लागू किया गया था? ये पंजाब। वह उन्नीस सौ वह वर्ष वर्ष उन्नीस सौ अड़तीस में किस व्यक्ति के वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा के गठन की मांग की गई थी? जवाहरलाल नेहरू। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास के दौरान भारत का राजनीतिक दायरा क्या है? ये ब्रिटिश राष्ट्र कुल एक अधिराज। भारत जब भारत स्वतंत्र हुआ उस समय ब्रिटेन में किस दल की सरकार थी? ये लेबर पार्टी, प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली थे। संवैधानिक संशोधन हेतु विधेयक सर्वप्रथम किस संसद में प्रस्तुत किया गया था? ये संसद के किसी भी सदन में प्रस्तुत किया जा सकता है। संसद में सभी प्रकार के संवैधानिक संशोधन विधेयक प्रस्तुत करने के लिए क्या राष्ट्रपति की अनुमति प्रदान प्राप्त करने की आवश्यकता होती है? नहीं। कौन राष्ट्रपति की अनुमति प्रदान प्राप्त करने की आवश्यकता होती है? नहीं। कौन राष्ट्रपति द्वितीय संसद के मतों की गणना के फलस्वरूप अपना निश्चित कोटा प्राप्त कर निर्वाचित हुए थे? ये बीवी गिरी। क्या आंतरिक अशांति के आधार पर राष्ट्रपति आपातकाल की घोषणा कर सकता है? नहीं। भारत के राष्ट्रपति को कि, किससे वेतन दिया जाता है? ये भारत की संचित निधि से दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, संसद के सदन में सरकारी विधेयक कौन प्रस्तुत करता है? ये मंत्रिपरिषद का कोई भी सदन। संविधान के किस भाग में सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक न्यायालय की व्यवस्था की बात कही गई है? प्रस्तावना में कही गई है। भारत में वित्तीय संकट की घोषणा अब तक कितनी बार की गई है? ये अभी तक एक बार भी नहीं। वरीयता की दृष्टि से मंत्रियों का सही क्रम क्या है? कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री, उपमंत्री। भारत के रा, राष्ट्रपति ने किस मामले में अपनी वीटो शक्ति का प्रयोग किया था? ये भारतीय डाकघर संशोधन अधिनियम। भारत के किस राज्य में उर्दू को प्रथम राजभाषा का दर्जा प्रदान किया गया था? ये जम्मू कश्मीर को। मंत्रिपरिषद किसके प्रति जवाबदेह होती है? ये संसद विधानसभा के द्वारा प्रति जवाबदेह होती है। भारतीय संसद की सबसे पुरानी समिति कौन सी है? ये लोक लेखा समिति है। लोकसभा अध्यक्ष को लोकसभा के अध्यक्ष के रूप में कौन शपथ ग्रहण कराता है? ये कोई नहीं कराता है। लोकसभा के सदस्यों को का को कार्यकारी अध्यक्ष शपथ ग्रहण कराता है। इनमें से किसी सदस्य के लोकसभा अध्यक्ष के रूप में निर्वाचित होने पर पुनः शपथ ग्रहण करने की आवश्यकता नहीं है। जब विधेयक को राष्ट्रपति के पास भेजा जाता है तो कितनी समय सीमा के अंदर उसे विधेयक पर कार्रवाई करना आवश्यक है? कोई समय सीमा नहीं है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति पद के किस चुनाव में अंतःकरण की आवाज़ पर खुला मतदान हुआ था? ये उन्नीस सौ उनहत्तर में, जब वीवी गिरी राष्ट्रपति चुने गए। बीस जुलाई उन्नीस सौ बीस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को कार्यकारी राष्ट्रपति को कार्य कार्य ग्रहण करने से पूर्व एक एम एम हिदायतुल्लाह सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश थे। कौन थे? एम हिदायतुल्लाह। उन्हें कार्यकारी राष्ट्रपति पद की शपथ किसने दिलाई थी? सर्वोच्च न्यायालय के वरिष्ठ न्यायाधीश ने। अगला क्वेश्चन है, यदि लोकसभा में किसी भी दल को स्पष्ट बहुमत ना हो तो राष्ट्रपति किसे प्रधानमंत्री नियुक्त करेगा? विवेक का प्रयोग कर अपनी पसंद के किसी भी व्यक्ति को जो आवश्यक बहुमत जुटा सके। सामूहिक रूप से मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होता है? लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। संविधान का व्याख्याकार और संरक्षक कौन है? ये है सर्वोच्च न्यायालय। कितने राज्यों में द्विसदनात्मक विधानमंडल हैं? उनके नाम बताएँ। आंध्र प्रदेश, जम्मू कश्मीर, बिहार, महाराष्ट्र, कर्नाटक और उत्तर प्रदेश, तेलंगाना। ये जम्मू कश्मीर दो यूनियन टेरिटरी बना दिए गए हैं, तो इसके जगह पर तेलंगाना यानी सात राज्य, छह राज्य।
अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति आपातकाल के दौरान मौलिक अधिकारों के निलंबन संबंधी प्रावधान किस देश के संविधान के लिए से लिए गए हैं? जर्मनी। यह आपातकाल कहाँ से लिए गए हैं? जर्मनी के संविधान संशोधन से, संविधान से लिए गए हैं सब। और संपत्ति के मौलिक अधिकार को किस संविधान संशोधन द्वारा हटाया गया है? ये चवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा। नागरिकता प्राप्त करने व खोने के विषय में विस्तार से चर्चा कहाँ की गई है? ये 1955 के नागरिक कानून कानून में। राष्ट्रपति की मृत्यु के बाद उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति का पद कब तक संभाल सकता है? अधिक से अधिक छः महीने तक। अगला क्वेश्चन है, संविधान में मंत्रिपरिषद के प्रावधान के रूप में प्रधानमंत्री होने का प्रावधान किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद नंबर चौहत्तर फर्स्ट में। पंचायतों को सुपुर्द विषयों की सूची संविधान की किस अनुसूची में है? ग्यारहवीं अनुसूची में। अगला क्वेश्चन है, पंचायतों के निर्वाचन कितने समय में होते हैं? ये पाँच प्रत्येक पाँच वर्ष में। उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में संकुचन या विस्तार करने का अधिकार किसके पास है? संसद के पास है। राष्ट्रपति वित्त आयोग का गठन कितनी अवधि के पश्चात करते हैं? ये प्रत्येक दो वर्ष बाद। संविधान के अनुच्छेद दो सौ तिहत्तर के अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय परिषद की स्थापना किसने की थी? ये राष्ट्रपति ने की थी। भारत के सर्वोच्च न्यायालय में कुल मुख्य न्यायाधीश के अतिरिक्त कितने और अन्य न्यायाधीश हैं? ये हैं दोस्तों एक मुख्य न्यायाधीश, तैंतीस अन्य न्यायाधीश। भारत में द्विसदन वाले कुल कितने राज्य हैं? ये छह राज्य हैं। अगला क्वेश्चन है, अनुसूची जाति के लिए लोकसभा में कुल कितने स्थान आरक्षित हैं? ये सेवेंटी नाइन। लक्षद्वीप किस उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है? ये केरल उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन है, आम चुनावों में कोई प्रत्याशी कितने संसदीय स्थानों से चुनाव लड़ सकता है? ये अधिकतम दो। राष्ट्रपति एवं राष्ट्रपति के निर्वाचन संबंधी विवादों पर कौन निर्णय ले कर सकता है? ये उच्चतम न्यायालय। अगला क्वेश्चन है, संविधान की प्रस्तावना में प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य के स्थान पर संविधान संशोधन विधेयक उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा किस शब्द समूह को लाया गया है? ये संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी और पंथनिरपेक्ष और लोकतंत्रात्मक गणराज्य को। ये दोस्तों लगभग 500 प्रश्न किए हैं, इसको कंटिन्यू अगली वीडियो में करेंगे। ये दोस्तों आपके एग्जाम्स के लिए अति महत्वपूर्ण हैं और इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।